नमस्ते मेरा नाम इश्वरी है मैं पांचवी कख्षा में पढ़ती हूँ मेरे पाचशाला का नाम जिल्हा परिषयत केंगरिय प्राथमी ख्याला कलेगा है मैं आपको पांचवी कख्षा के हिंदी विशे की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ किसी रड़ी के किनारे एक बीज पड़ा था, वहां बहुत छोटा था, वहां एक चिडिया आई, वहां चोच मारकर बीज को खाने चली, तभी बीज ने कहा, रुकी रहो, रुकी रहो, जमीन में गडने दो, डाल पात होने दो, तब तुम मुझे खाना, यहां सुनकर चिडि कुछ दिनों बाद पानी बरसा, पानी और भूप पाकर बीज में अंपूर फुटा, वहां कुछ दिन बाद वहां एक बक्री आई, कोमपडे देखा कर उसके मुँहों में पानी घर आया, वहां कोमपडे को खानी चली, तभी कोमपडे गहा, रुकी रहो, रुकी रहो, दाल पात होने दो, पानी खात खाने दो, तब मुझे तुम खाना, यह सुनकर बक्री में में कलती चली गई, थोड़े धिनों बाद बीज एक छोटा सा पोधा बन गया, वहां एक गाय आई, वहां एक गाय आई, उसने पोधे को खाने के लिए मुह खोला, इतने में पोधे में ने कहा, रुकी रहो, रुकी रहो, डाल पात होने दो, पानी खात खाने दो, तब मुझे तुम खाना, यह सुनकर बाद भाती हुई चली गई, बहुत दिन बीच गई, उसकी डाले बड़ी बड़ी हो गई, उसकी डाले बड़ी बड़ी हो गई, एक दिन फिर वही मैं ही बीजू, मैं ही अमकूरू, मैं ही बोधा हूँ, मैं ही पेडू, अब मैं तुम सब के काम आ सकता हूँ, यह सुनकर सब खुश हो गए, नमस्ते